नमस्कार, आप देख रहे हैं इकॉनमी का हिसाब किताब। मैं हूं Aunindyo Chakravarty. क्या भारत की इकॉनमी वापस पटरी पर आ गई है? यही सवाल है आज के शो का, क्योंकि जितने भी दरबारी और सरकारी अर्थशास्त्री या इकोनॉमिस्ट हैं वो कह रहे हैं कि हमारी इकोनॉमी बिल्कुल कोविड से बाहर आ गई है। कोविड के चलते जितना भी नुकसान हमारा हुआ था वो उससे हम निकल गए और देखिए क्या शानदार हमारी परफॉर्मेंस रही है। और ये भी कुछ लोग कह रहे हैं कि देखिए हमारी जो ग्रोथ रेट है इतनी ज़्यादा है, बाकी देशों की इतनी है ही नहीं। वो भूल रहे कि हमारी गिरावट भी उससे ज़्यादा हुई थी बाकी देशों से। खैर, अगर मैं सिर्फ ये ग्राफ देखूं, ये क्या है, जीडीपी है सितंबर सितंबर क्वार्टर की। सितंबर क्वार्टर का मतलब क्या होता है? मतलब होता है जुलाई, अगस्त, सितंबर, ये जो तीन महीने हैं हर साल का हमने इसमें जो जीडीपी है भारत की वो ली है। क्यों ली है? क्योंकि हर क्वार्टर में अलग अलग चीज़ें होते हैं, जैसे कि कभी कभी ये जैसे फसल उगाया जाता है, काटा जाता है, बेचा जाता है। कभी कभी जैसे बारिश में जो खदान होते हैं वो काम नहीं करते या कंस्ट्रक्शन नहीं होता है, तो ऊपर नीचे क्वार्टर टू क्वार्टर होता है। इसलिए हम क्वार्टर टू क्वार्टर ही सिर्फ ले रहे हैं, सिर्फ सितंबर क्वार्टर का ले रहे हैं जो कि जुलाई, अगस्त, सितंबर तीन महीने का। और आप देखेंगे कि ये जो है सीधा बिल्कुल सीधे तरीके से ऊपर गया था और उसके बाद कोविड में नीचे गया है ना। वो जो नीचे गया हम जानते हैं गिरावट हुई और उसके बाद वापस भी तेजी से आया है इस क्वार्टर में। और आप ये देखिए कि मैंने जो गोला गोलाई किया है और ये जो लाइन है आप देख रहे हैं साफ, इससे साफ पता चल रहा है कि अब हम उसी स्तर पर आ गए हैं जो हम 2019 के सितंबर क्वार्टर में थे, यानी कि हम वापस आ गए हैं पटरी पर, वापस आ गए हैं। लेकिन आप एक और चीज देखिए कि ये तो असल जीडीपी है, लेकिन हमारी जीडीपी किस रेट से बढ़ रही थी? सितंबर क्वार्टर में हमारी जीडीपी बढ़ रही थी लगभग 7.4% के रेट से। अगर ये जो आप लाइन देख रहे हैं ये है असली जो पोटेंशियल है हमारे जीडीपी के बढ़ने की, 7.4% के रेट से बढ़ रही थी 2019 के सितंबर क्वार्टर तक और उसके बाद गिरी है। उसी रेट से अगर बढ़ती, क्योंकि वही हमारी असली लेवल है, वही ट्रेंड है, वहीं पर हमें होना चाहिए था, उसी लेवल से बढ़ती तो हम कहाँ होते? हम वहां होते। और वहां से हम इस वक्त हमारा गैप 15% नीचे है, यानी कि हम 15% नीचे हैं इस वक्त। और अगर मैं अप्रैल और सितंबर दो क्वार्टर जो है उसको जोड़ लूं, अप्रैल से सितंबर जो क्वार्टर है उसको अगर जोड़ लूं तो छह महीने हर साल का इस ग्राफ पे आप देखिए, इधर भी लगातार बढ़ा था, गिरावट हुआ, फिर रिकवरी हुआ। रिकवरी अभी भी कम है, आधे साल का जो मैं ले रहा हूं छह महीने, अभी भी रिकवरी कम है। लेकिन आप ये पोटेंशियल देखिए क्या होना चाहिए था, कहां पर होना चाहिए था, वहां पर गैप अभी 20% का है।
जहां हमें होना चाहिए था, अगर कोविड के चलते हमारी लॉकडाउन नहीं होती तो जहां हमें होना चाहिए था वहां से हम 20% दूर हैं। इसलिए ये रिकवरी नहीं है, पटरी पर वापस नहीं आई है। इसको समझाने के लिए एक आइडिया आपको दे देता हूं, आप ये ग्राफ देखते रहिए, आप समझते रहिए कि जैसे जिनके छोटे बच्चे हैं, हाँ, बच्चों का वजन और बढ़ना चाहिए, एक एज तक बच्चों का वजन बढ़ना चाहिए। और सोचिए कि बच्चे को कोई बुरी बीमारी हो गई, लंबी बीमारी चली एक महीने तक, तो क्या होता है, बच्चे का जो रेट है वजन बढ़ने का वो बढ़कर अचानक वो वजन गिर जाता है। तो डॉक्टर क्या कहते हैं, जैसे कि अगर 25 किलो था बच्चा, वो गिरकर 22 किलो पे आ गया। छह महीने बाद बच्चे की उम्र कितनी होनी चाहिए थी, सत्ताईस किलो, सत्ताईस अट्ठाईस किलो होनी चाहिए। लेकिन अगर वो 25 पर ही वापस आए, वापस तो उधर आ गया लेकिन अभी भी दो किलो अंडरवेट है जहां पे होना चाहिए। उसी तरह से हमारी इकॉनमी भी इस वक्त 20% अंडरवेट है। आप कहेंगे बच्चे और इकॉनमी की क्या कंपैरिजन है, क्योंकि भारत एक विकासशील डेवलपिंग कंट्री है। बिल्कुल उसी तरह जैसे बच्चा ग्रो करता है मैच्योरिटी तक, भारत की इकॉनमी भी अभी तक मैच्योर नहीं हुई है, अभी तक वहां तक पहुंची नहीं है। इसलिए ग्रो करना हमारे लिए ज़रूरी है और उसी रेट से ग्रो करना ज़रूरी है जिस रेट से हम ग्रो कर रहे हैं, उससे ज़्यादा रेट पे ग्रो करना चाहिए अगर हम जो कहा जाता है कि पाँच ट्रिलियन वाली इकॉनमी बनना चाहते हैं, पाँच ट्रिलियन डॉलर वाली। खैर मैच्योर इकॉनमी की बात करते हैं, हाँ, जहां पे ग्रोथ हो चुका है और अब ग्रोथ बहुत धीरे धीरे होती है, वहां पे क्या हुआ? क्या भारत की तरह ही वहां पर भी ऐसा ही हाल है कि जो ट्रेंड था ग्रोथ का उसकी तुलना में वो गिर गए हैं? देखते हैं, सबसे पहले मैं लेता हूं यूएसए। यूएसए का भी देखिए किस तरीके से ये जो ब्लू लाइन है ऊपर गया, कोविड के चलते गिरा और फिर रिकवरी हुआ। और अगर मैं यही ग्रोथ रेट लूं जो कोविड से पहले का था और ये क्वार्टरली डेटा है, उसी को अगर मैं लूं तो इस वक्त यूएस एक्चुअली जिस रेट पर ग्रो कर रहा था उससे ज्यादा ऊपर पहुंच गया है, उससे 0.3% ऊपर पहुंच गया है। लगभग मतलब जहां उनको था, होना था वहां पर वो वापस आ गए हैं। जर्मनी का लेते हैं, बहुत बड़ा एक और बड़ा इकोनॉमी है, यूरोप का इकोनॉमी है, मैच्योर इकोनॉमी है, ग्रोथ रेट ज़्यादा नहीं होता वहाँ पे भी, वही क्वार्टरली ग्रोथ रेट वही आधा परसेंट का होता है और एक साल में वही आप सोचेंगे डेढ़ दो परसेंट का ग्रोथ होता है। वहां पर भी आप उसी तरीके से देखेंगे, नीला लाइन है, कोविड हुआ, गिरा, रिकवरी हुआ, और ये है ग्रोथ रेट अगर होता, ये जो आप ऑरेंज लाइन दे रहे हैं वहां पे पहुंचता, अभी भी पांच प्रतिशत नीचे है रिकवरी के। रिकवरी जर्मनी में अभी भी पूरा नहीं हुआ है, ट्रेंड पर वापस नहीं आया है। तो अगर मैं ट्रेंड देखूं, जो ट्रेंड होना चाहिए जीडीपी ग्रोथ का, और उसी को हम रिकवरी कहेंगे कि वो वापस आ गया वहां पे, उसी ट्रेंड पे वापस पहुंच गया, अब उसी तरीके से बढ़ेगा, तो यूएस पहुंच चुका है, क्रॉस कर चुका है, जर्मनी पांच प्रतिशत नीचे है, भारत बीस प्रतिशत नीचे है।
इसका मतलब पटरी पर वापस नहीं आई है, अभी भी पटरी के साइड वाले कार लाइन पर है, दूसरे लाइन पर है, अभी भी वापस आने में टाइम लगेगा। और इसके लिए सरकार और सभी को बहुत कोशिश करनी पड़ेगी, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट हो या स्टेट गवर्नमेंट हो, तभी ये वापस आएगा। पॉलिसी ज़रूरी है। इस तरीके से ये सोचकर कि वापस आ जाएगा और आ ही जाएगा, ऐसे नहीं होता है, ना ही होगा। आज का शो यहीं तक। NewsClick देखते रहिए, हमें सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारा जो हौसला है बढ़ाइए।